Hello, hi, what's up, this is Arjun Kumar और इस वीडियो से आ, कुछ ऐसी बातें करेंगे कि अगर आपका सपना है कि आपको हेल्थी लाइफ लाइफ टाइम जीनी है तो ज़रूर पूरा होगा। अगर आपका सपना है कि आपकी स्किन टोन और आपकी स्किन बड़ी स्मूदी और ग्लोइंग हो तो ये सपना भी ज़रूर पूरा होगा, क्योंकि trust me guys, the only slogan I know कि yoga से ही होगा। और इसी बीच और बहुत बहुत एक हमारे मेहमान हैं, बहुत बहुत स्वागत मैम, आकांक्षा मैम, मैम का नाम है, बहुत बहुत स्वागत मैम हमारे शो में, हमारी वीडियो में।
Thank you Arjun.
और आपको बता दें कि आ, ये मेरी एक्स टीचर रह चुकी हैं, तो कैसा लग रहा है मैम अपने स्टूडेंट को इंटरव्यू देते हुए?
बहुत अच्छा लग रहा है। अभी तक तो हम स्टूडेंट्स का इंटरव्यू ले रहे थे एंड गुड टू सी कि हमारे स्टूडेंट्स इतना ग्रो कर रहे हैं और आज वो हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं, तो I am a very proud teacher.
बिल्कुल ma'am, बिल्कुल मैम, थैंक यू। और ऐसे इंटरव्यू आगे होते रहेंगे, आप चिंता मत कीजिए।
बिल्कुल,
तो आज की वीडियो का टॉपिक है yoga से ही होगा। जैसे कि आप जानते हैं कि आज Yoga Day है और Yoga Day के बारे में आज हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं, जानेंगे कि yoga हमारे लिए कितना ज़रूरी है हमारी लाइफ के लिए और कैसे एक yoga की वजह से हम अपनी लाइफ के जो बैड हैबिट्स हैं उनको सुधार सकते हैं, अपने लाइफ में एक आगे का एक मुकाम पा सकते हैं। क्योंकि देखिए हम अपनी लाइफ में स्ट्रगल्स तो बहुत करते हैं, आ, हम काम बहुत करते हैं अपनी लाइफ में, आ, चाहे वो अपना करियर के बारे में हो, चाहे वो रिलेशनशिप के बारे में हो, और इतनी टेंशन्स हो जाती हैं कि अपने हेल्थ पे ध्यान देना थोड़ा सा पीछे रह जाता है। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि हमारे लिए हेल्थ पर ध्यान देना कितना ज़रूरी है। तो अब सबसे पहले मैम से शुरुआत करते हैं। मैम बहुत बहुत स्वागत, तो मैंने आपको बोल ही चुका हूँ।
Thank you.
<laughs> बिल्कुल।
हाँ,
अब इसी के साथ साथ अब आप मुझे, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अपने बारे में बताइए हमारे लिसनर्स को।
ओके, सो जैसे कि अर्जुन ने बताया, मेरा नाम आकांक्षा कथूरिया है। बाय प्रोफेशन तो I am a management professor. मुझे 15 इयर्स हो गए हैं टीचिंग में, बट yoga जो है वो बोलते हैं ना, लाइक मेरे दिल दिमाग में सिर्फ yoga ही है। तो मैं फरीदाबाद पतंजलि की यूथ कोऑर्डिनेटर हूँ और हम वहाँ पे हमारा जो मोटिव है yoga का वो हेल्थ है and that too free of cost. हम पूरे फरीदाबाद में हमने एक योग गंगा बहाई हुई है जहाँ पे हम जितने भी लोग हैं, चाहे वो पार्क में हैं, एन जी ओज़ में हैं या जो भी हमसे yoga ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, हम उनके लिए free yoga ट्रेनिंग क्लासेस कराते हैं। तो और साथ ही साथ मुझे yoga में गोल्ड मेडल मिल चुका है और अभी कुछ दिन पहले ही संडे को हमें योग रतन समारोह में मुझे बेस्ट टीचर का अवार्ड भी मिला है। साथ ही साथ मैंने आईआईटी बॉम्बे से भी yoga का कोर्स करा है, एम ए इन yoga है। तो ये बस छोटा सा मेरा एक yoga का प्रोफाइल है जिसमें हमारा अल्टीमेट पर्पस जो है, हम चाहते हैं कि पूरा जो भारत है वो स्वस्थ रहे। तो ये एक छोटा सा है yoga के बारे में।
बिल्कुल मैम, बहुत अच्छा लगा मैम, आपने तो सारे अवार्ड्स ले रखे हैं। <laughs> कुछ तो हमारे लिए छोड़ दो।
बिल्कुल।
बिल्कुल। और ये बात भी अच्छी लगी कि आपने कैंपेन भी चला रखा है कि जैसे सिटीज़ में, पार्क्स में कि free yoga, free of cost सबके लिए है, बहुत ज़रूरी है अपनी हेल्थ के लिए।
हम्म।
जो लोग नहीं कर पाते फेस फाइनेंशियली, वो लोग भी आकर yoga कर सकते हैं, अपनी हेल्थ पे ध्यान दे सकते हैं। तो अब मैं आपसे जानना चाहूँगा ये बात कि जब से आपकी लाइफ में yoga आया, आपको अपनी लाइफ में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिले?
अगर मैं बात करूँ yoga की, मैंने एक्चुअली जो yoga जो एक परफेक्ट लेवल पे जिसे बोलते हैं स्टार्ट करना, मैंने 2018 में करा। So being a mother of two daughters, मेरे ट्विंस हैं, वर्किंग प्लस फैमिली, तो सबसे ज़्यादा जो चैलेंजिंग होता है वो होता है अपना टाइम मैनेज करना।
जी।
बट yoga ने जो मुझे सिखाया है वो है एक्टिव टाइम मैनेजमेंट। 24 आवर्स भी आप सब कुछ कर सकते हो। आजकल जनरली एक एक्सक्यूज़ हो जाता है, टाइम नहीं है, कॉलेज से लेट आए, ऑफिस से लेट आए। तो yoga से जो सबसे पहले मैंने लर्न करा है वो है टाइम मैनेजमेंट। दूसरा, पहले हम बोलते थे कि आप अपनी हेल्थ पे ध्यान दो, बट मुझे लगता है कोविड के बाद ना शायद हमें ये चीज़ किसी को बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज अब सबको पता पड़ गया है कि हेल्थ कितनी ज़रूरी है।
हम्म। हेल्थ कितनी ज़रूरी है।
एग्जैक्टली। तो हेल्थ के बारे में जो आपको एक आया है, अवेयरनेस आई है लोगों में, वो yoga से आई है। मेरी भी जो अवेयरनेस है हेल्थ को लेकर वो yoga से आई है। और अब अपनी फिटनेस का राज जो है वो भी yoga ही है।
बिल्कुल मैम।
तो बहुत ज़रूरी है yoga, आपको डिसिप्लिन सिखाता है। yoga का सिर्फ मतलब पार्क में खड़े होकर pranayama करना या एक्सरसाइज करना नहीं है।
राइट।
yoga जो है वो आपके फिजिकल, मेंटल और इमोशनल वेलबींग के लिए है।
राइट।
इमोशनली आपको बहुत स्ट्रॉन्ग करता है, फिजिकली स्ट्रॉन्ग करता है और मेंटली भी आपको बहुत स्ट्रॉन्ग करता है।
बिल्कुल मैम। और जैसे कि अभी आपने बताया, हमने बात तो बिल्कुल एक्सेप्ट करी है वाली बात कि मेंटली हो चाहे फिजिकली हो, yoga बहुत तरह से, पूरी तरह से हमको हेल्प करता है। और बात रही कि लाइफ में क्या-क्या चेंजेस आए, वो हम देख ही सकते हैं कि क्या ग्लो है मैम चेहरे पे, वाह।
Thank you.
<laughs> तो ऐसा ग्लो पाने के लिए मैं क्या करूं, लोग क्या करें?
ऐसा अगर आपको ग्लो करना है तो फर्स्ट थिंग प्लीज़, जो आप सारा दिन जो फ़ोन चलाते रहते हैं ना, इंस्टाग्राम, फेसबुक, उसको प्लीज़ थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए।
ये तो मेरे लिए है। <laughs>
आपको कुछ नहीं करना है। रात को आप टाइम पे सोइए, मॉर्निंग में आप फाइव ओ क्लॉक उठिए। अगर मैं बात करूँ, मेरी जो डॉटर्स हैं वो भी सिर्फ इलेवन ईयर्स की हैं, वो एट थर्टी सो जाती हैं और फाइव ओ क्लॉक वो उठ जाती हैं, चाहे उनकी समर वेकेशन है चाहे उनके स्कूल्स हैं। तो हमारे घर में रूटीन है, आप अपने लंच आवर्स, ब्रेकफास्ट आवर्स और अपने डिनर का ध्यान रखिए, टाइमिंग्स का ध्यान रखिए। <clears throat> एंड जो सबसे ज़रूरी है, आप प्लीज़ जो ये मोमोज एंड ऑल खाते हैं उन्हें मत खाइए <laughs> क्योंकि मैंने देखा है फरीदाबाद और दिल्ली एनसीआर के लोगों का फेवरेट है मोमोज, छोले भटूरे।
बिल्कुल
तो प्लीज़ उसको थोड़ा सा आप लोग कम कर दीजिए और हेल्दी लाइफस्टाइल की ओर जाइए।
मैम, आप सारी वही चीजें बोल रहे हैं जो मुझे टारगेट कर रही हैं। <laughs> छोले भटूरे, मोमोज, लेट स्लीप, स्क्रॉलिंग करना पूरे दिन इंस्टाग्राम, सारी चीजें मुझे टारगेट कर रही हैं। और ये तो बड़ी बात है। और बहुत अच्छी बात मुझे ये लगी कि आपने अपने बच्चों को भी सिखाया है, रूटीन सिखाया है कि जल्दी टाइम पे उठना है, जल्दी टाइम पे सोना है।
लेकिन ये चीज़ आप मुझे भी बताइए और लोगों को भी बताइए कि लोग आजकल रात भर बहुत बहुत देर तक स्क्रॉलिंग करते हैं, दो बज जाते हैं, तीन बज जाते हैं, एक रील और देख लेते हैं, अच्छी रील फाइंड करने के चक्कर में चार बज जाते हैं, तीन बज जाते हैं। मैं अपनी बात बता रहा हूँ लिटरली। <laughs> और स्लीप शेड्यूल की बैंड बज जाती है बहुत अच्छे से।
हम्म,
और सबसे पहला श्रेय तो स्लीप शेड्यूल बिगाड़ने का एक कोविड है। जब से कोविड आया है इतनी स्क्रॉलिंग करी लोगों ने।
बिल्कुल।
चलो हेल्थ पे तो ध्यान दिया ही, हेल्थ के लिए सब लोग अवेयर हुए कि हेल्थ भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन स्लीप शेड्यूल बिगाड़ ली।
बिल्कुल।
अब स्लीप शेड्यूल सुधारने के लिए क्या कर सकते हैं वो मैं आपसे जानना चाहूंगा।
अब देखिए, आप बात करते हैं, अगर मैं आपको बोलूं, अगर आप रात को दो बजे तक फ़ोन चला रहे हैं तो ऑब्वियसली आपकी नींद लेट खुलेगी।
हम्म।
आप जब मॉर्निंग में लेट उठेंगे तो आप कहेंगे अब तो मुझे रात को टाइम पे नींद ही नहीं आती है, मैं क्या करूं?
नींद नहीं आई।
तो इनिशियली आप ये कर सकते हैं, कोशिश करिए आप फ़ोन से दूर रहे, एकदम से नहीं, एक एडिक्शन है, फ़ोन भी एक एडिक्शन है, तो फ़ोन की जगह ना yoga को, हेल्थ को, एक्सरसाइज को एडिक्शन बनाइए अपनी।
हम्म। हम्म, हम्म,
तो उसके लिए आप स्टार्ट कर सकते हैं एक meditation से। और सबसे जो अच्छा तरीका होता है, अगर मैं सोचूं कि मैं एक बंद रूम में बैठ के yoga करूंगी तो मेरा इंटरेस्ट ही नहीं आएगा, मेरा ध्यान कहीं ना कहीं मेंटली मैं बहुत जगह ऑक्यूपाइड हूँ।
हम्म, हम्म।
तो मुझे लगता है अगर आपको कोई भी एक्सरसाइज, चाहे आप जिम करते हैं, वॉक करते हैं, yoga, जो भी आपको करना है आप करिए, बट वो आप ग्रुप में करिए।
जी।
तो जब आप ग्रुप में करेंगे, जब आपका दोस्त सुबह पाँच बजे आपके साथ खड़ा होगा, चल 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 भाई yoga करते हैं, साइकिलिंग करते हैं, वॉक करते हैं, तो वो सेल्फ मोटिवेशन होगा।
डेडिकेशन, डेडिकेशन।
क्योंकि जब हम अपने साथ वाले में वो चेंजेस देखते हैं कि यार ये बहुत फिट हो गया, ये बहुत स्मार्ट हो गया है, तो कहीं ना कहीं कंपैरिजन आता है, हम भी उस टारगेट्स को अचीव करना चाहते हैं।
हम्म।
तो always start with the group. आप स्मॉल ग्रुप में स्टार्ट करिए, आप अपनी फैमिली मेम्बर, फ्रेंड्स के साथ स्टार्ट करिए, तो ये आपका सबसे बड़ा मोटिवेशन होगा इन चीज़ के लिए इंक्लाइंड होने के लिए।
हम्म, हम्म। जी मैम, अभी आपने जिम की बात करी तो जिम से मुझे याद आया, देखिए हम जिम में स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते हैं ऑब्वियसली।
हम्म। जी बिल्कुल।
अब स्ट्रेंथ ट्रेनिंग से क्या होता है कि हमारी मसल जो है वो टाइट हो जाती हैं, उनमें फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ी सी कम हो जाती है।
हम्म।
तो मैं लोगों से ये भी कहना चाहूँगा और आपसे भी जानना चाहूँगा कि yoga का बहुत बड़ा रोल जिम के साथ भी होना चाहिए, जिम के साथ हमको yoga भी करना चाहिए ताकि साथ साथ हमारी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी आए। और हमें क्या करना चाहिए, हम क्या स्टेप्स ले सकते हैं।
एग्जैक्टली, अभी आपने जिम की बात करी तो आजकल आप देखेंगे जिम में भी उन्होंने अलग से आपके लिए aerobics, yoga classes, bhangra classes, cardio start करे हुए हैं।
हम्म,
तो जिसका पर्पस ही यही है, क्या होता है हमने बॉडी तो बिल्ड कर ली बट फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, हम लोग नीचे बैंड नहीं हो पा रहे, हम लोग बैकवर्ड बेंड नहीं हो पा रहे, तो उसके लिए हमें yoga करनी पड़ेगी।
हम्म, हम्म,
Yoga is basically a complete package. वो आपको फिजिकल स्ट्रेंथ भी देगा, वो आपको मेंटल स्ट्रेंथ भी देगा और वो आपको इमोशनल स्ट्रेंथ भी देगा। क्योंकि आजकल मतलब जब हम छोटे थे हमें नहीं पता था एंजाइटी और स्ट्रेस क्या होता है, बट आजकल मैं अपने स्टूडेंट से पूछती हूँ आप आपने वर्क क्यों नहीं कंप्लीट करा, असाइनमेंट्स, मैम मैं डिप्रेशन में हूँ, आई एम ऑन पिल्स, मुझे स्ट्रेस बहुत है।
बिल्कुल।
तो students are giving these kind of a reply nowadays, तो ये सही नहीं है।
जी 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 जी। जी हाँ, तो अब स्ट्रेस पे भी बात कर लेते हैं। जैसे आपने अभी स्ट्रेस का टॉपिक छेड़ लिया, तो जैसे कि आपने बताया इतना स्ट्रेस लोगों में रहता है, खास करके ये स्ट्रेस का भी रीजन मैं बताऊंगा, ये सारा कुछ फोन की वजह से ही है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, पूरा पूरा स्ट्रेस इनडायरेक्टली स्ट्रेस की तरफ ही है, वो फोन की तरफ ही है।
हम्म जी।
तो अब स्ट्रेस मैनेजमेंट कैसे करना है yoga की वजह से, इस डिप्रेशन को कैसे डील कर सकते हैं yoga की वजह से। तो अब ये भी मैं मानता हूं कि अब जो लोग, बच्चे जो भी आजकल स्ट्रगल कर रहे हैं, टेंशन में हैं, डिप्रेशन में हैं, और बड़े भी लोग हैं, इतनी टेंशन है कि पिल्स चल रही हैं, और दूसरी कंट्रीज में भी जाने ना तो अगर थोड़ी बहुत एंजाइटी होती है, हल्का सा उनको लगता है सिम्टम डिप्रेशन का, वो डॉक्टर के पास जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन इंडिया में इतने पावरफुल लोग हैं ना, जब तक वो पीक पे नहीं चला जाता तब तक उस पर स्टेप्स नहीं लेते।
जी।
तो मैं मानता हूं अगर yoga पहले से स्टार्ट कर लें तो उस वाले स्टेज को बहुत कम कर दिया जा सकता है, माइनर कर दिया जा सकता है, क्योंकि एक्सरसाइजेज और फिजिकल जो फिटनेस है, फिजिकल वर्क है, माना गया है, साइंटिफिकली प्रूफ है कि एंजाइटी को बहुत हद तक वो कम कर देता है, हटा ही देता है बिल्कुल जीरो।
हम्म बिल्कुल। जी।
तो ये yoga का भी मैं रोल आपसे पूछना चाहूंगा कि कैसे अपने स्ट्रेस को और डिप्रेशन को मैनेज करें एक yoga के जरिए, एक्सरसाइजेस के जरिए, meditation के जरिए।
ओके, अगर हम बात करें yoga की तो yoga में एक होता है अष्टांग योग, it means eight limbs of yoga. तो बेसिकली yoga एक सिंगल टर्मिनोलॉजी नहीं है, yoga में एट लिम्स होते हैं।
हम्म
उसका जो पहला लिम्ब है that is a yama. Yama means हमारे मॉरल प्रिंसिपल्स।
हम्म
सबसे पहले it starts with a moral principles. हमें अपने आप में कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे, like I have to be morally responsible towards my health, towards the society. Second one is a niyama. Niyama means rules.
Rules,
अगर मुझे कुछ भी करना है I have to be very much punctual. उसके बाद में आता है आपका आसन। आसन मीन्स बैठने का तरीका।
आसन, तरीका,
अगर मैं ऐसे बैठ के yoga कर रही हूँ तो वो मेरे लिए इफेक्टिव नहीं है। आसन हमें बताता है आपका पोस्चर कैसा होना चाहिए। उसके बाद में आते हैं pranayama. Pranayama का मतलब होता है प्राणों का आयाम।
आयाम।
प्राण मतलब ऑक्सीजन।
Pranayama में मे बी शायद सूर्य नमस्कार आता है
Surya Namaskar is basically a complete package of yoga जिसमें हम एक्सरसाइज करते हैं।
yoga.
Pranayama जो होता है हमारी होती है ब्रीथिंग टेक्निक्स, हमें किस तरीके से लेनी है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ।
ओके
आपको पता होगा अगर हम बात करें एनिमल्स की, शायद आपने कछुए के बारे में सुना है, उनका जो लाइफ स्पेन है वो सबसे ज़्यादा है, है ना?
हम्म जी राइट।
वो क्यों है, कभी आपने सोचा है?
नहीं,
क्योंकि कछुआ जो है वो जब भी ऑक्सीजन लेता है, ब्रीथ करता है, वो बहुत स्लो लेता है।
स्लो लेता है
इनहेल एंड एक्सहेल बहुत स्लो। और एट अपोजिट अगर आज आजकल हमारे सबके घर में पेट्स हैं, डॉग्स हैं, अगर आप देखेंगे उनका लाइफ स्पेन बहुत कम है, वो बहुत जल्दी जल्दी ब्रीथ करते हैं।
क्योंकि वो जल्दी जल्दी ब्रीथ करते हैं, जल्दी जल्दी ब्रीथ करते हैं, राइट है,
तो बेसिकली हम सबको एक लिमिटेड जो है वो ऑक्सीजन मिली हुई है, अब हमें उसे कैसे यूज़ करना है ये हमारे ऊपर है।
मिली हुई है।
तो pranayama हमें बताते हैं हमारी ब्रीथिंग टेक्निक्स कैसी होनी चाहिए। अभी मैं रिसेंटली मेरे कोई फैमिली मेम्बर हॉस्पिटल में एडमिट थे, तो डॉक्टर ने उन्हें एक एक्सरसाइज के लिए एक मशीन दे दी, स्पायरोमीटर, जिसमें उनको कुछ आ, ब्रीथ करके कुछ बॉल्स के साथ यस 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 तो मैंने कहा इसकी क्या ज़रूरत है, ये तो हम डेली pranayama करते हैं, breathe in and breathe out.
हम्म जी। बबल्स उठाने, बॉल्स उठाने होते हैं, राइट राइट, Breathe out. और पुराने टाइम में देखें कि आज के टाइम में भी देखें कि जो जैसे पंडित जो थे, और पंडित भी नहीं, पहले घरों में भी शंख होता था, शंख यूज करते थे और वो ब्लोइंग जो भी हो, फूक मारना, उससे लंग्स भी हो जाते थे, एनर्जेटिक ट्रीट हो जाते थे, ठीक हो जाते थे, तो उनको लंग्स की प्रॉब्लम होती ही नहीं थी।
हाँ। यस। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
जी।
तो जब हमारी बॉडी में हम प्रॉपर ब्रीथिंग टेक्निक्स करेंगे तो pranayama जो है वो बेसिकली हमें क्या बताता है, ब्रीथिंग टेक्निक्स।
हम्म।
उसके बाद में आ जाते हैं हमारे प्रॉपर जो हम एक्सरसाइज करते हैं।
हम्म।
अब मैं आपको बोलूँ कि शायद आप शीर्ष आसन में उल्टे खड़े हो जाइए, अब नहीं हो पाएंगे।
हम्म।
तो पहले हमें अपनी टेक्निक्स को सुधारना होगा, देन हमें उस पर जाना है। आजकल क्या होता है, हम कंपैरिजन करते हैं, यार विराट कोहली ने तो ये कर दिया है, तो Virat Kohli is a fitness freak.
ये कर दिया है Influence.
Yes, तो हम इन्फ्लुएंस हो जाते हैं बहुत सारे।
जी।
बट इन्फ्लुएंस होने से पहले पहले हमें राइट टेक्निक सीखनी है। आप स्टार्टिंग में पाँच मिनट भी अगर आप डेली एक्सरसाइज करते हैं तो that is more than enough.
हम्म।
Start from a five minutes, then it starts will it will goes for ten minutes, fifteen minutes, then it will become your addiction.
ji. जी।
आज नहीं करी यार, आज कुछ अच्छा नहीं लग रहा है।
आज नहीं, जैसे जैसे फोन का एडिक्शन बना, धीरे धीरे स्क्रॉल कर करके ऐसे ही एडिक्शन बना रहा है।
हाँ सीरियस, हाँ एग्जैक्टली। तो हाँ, हेल्थ को और अपनी प्रायोरिटीज, अपनी एक्सरसाइज को हमें अपना एडिक्शन बनाना है।
जी। हम्म। जी, और मैं ये भी मानता हूँ कि अगर हम कोई भी फिजिकल एक्टिविटी है, अगर उसको एक चैलेंज समझ कर लें हम, या मतलब उसको यार ये करना है, हम चलो हमने ये लिया था आज, ये सोचा था कि हमको एक्सरसाइज करनी है, आज करनी पड़ेगी, अगर ये सोचकर कर रहे हैं तो उसमें मज़ा ही नहीं आएगा, उसमें आप एंजॉय नहीं कर पाओगे एक्सरसाइज को।
हम्म।
तो मैं मानता हूँ एक्सरसाइज हो चाहे yoga हो, उसको हमको एंजॉय करते हुए करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल
जैसे कि आपने बताया कि आपका कोई टीममेट है, आपका कोई पार्टनर है, उसके साथ आप एंजॉय कर पाते हो, उस उस पार्ट को आप फील कर पाते हो, तो एक्सरसाइज अच्छी होती है, yoga अच्छे से होता है और टाइम वेस्ट भी नहीं होता।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर आप अकेले से कर रहे हैं तो पहले आप करेंगे, फिर सोचेंगे दो मिनट रेस्ट ले लेता हूँ, सांस फूल गई है मेरी <laughs> तो ये चीज होती है, तो हम थोड़ा सा उस पर टाइम नहीं दे पाते और ज्यादा टाइम लगता है।
हम्म। हाँ।
अगर पार्टनर के साथ हैं तो ज्यादा एक्सरसाइज हो जाती है।
ये
अभी ब्रीथिंग के बारे में अभी बात करी, तो ब्रीथिंग का एक एंशियंट ऐसे एक रूल भी है, मैंने कहीं पढ़ा था कि सोने से पहले जो पहले होते थे, आ, समझ रहे हो आप, तो आ, वो सोने से पहले ब्रीथ चेक करते थे कि कौन सी नाक से कौन से होल से ब्रीथ आ रही है, चाहे वो लेफ्ट से आ रही है तो राइट तरफ से होते थे, लेफ्ट से आ रही है तो इस तरफ से होते थे।
हाँ जी, हाँ जी। यस।
तो उसका बहुत बड़ा रोल हमारे स्लीप में भी हो जाता था। तो वो मैं एक बार आपसे जानना चाहूंगा, वो क्या था <laughs> ब्रीथिंग वाला सिस्टम?
बेसिकली जो ब्रीथिंग टेक्निक है, हम कहाँ से इनहेल कर रहे हैं और एक्सहेल कर रहे हैं। अब मैं जहाँ से अपनी ब्रीथ को एक्सहेल कर रही हूँ, अगर मैं उसी तरफ सो गई तो वो चीज़ मेरी दब गई, तो मेरे अंदर की जो एनर्जी फ्लो है वो रुक जाएगा, तो कहीं ना कहीं वो मेरे मेंटल वेलबींग में मेरी नींद को डिस्टर्ब करेगा। इसलिए वो हमेशा ये चेक करते थे कि कहाँ से हम सांस ले रहे हैं और कहाँ से छोड़ रहे हैं, जिससे हमारी सांस लेने में ब्लॉकेज नहीं हो।
हम्म, छोड़ रहे हैं,
तो अगर हम बात करें दिल्ली एनसीआर की, तो वी आर तो फेमस फॉर द पॉल्यूशन, तो हम तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फ्रेश एयर ले रहे हैं।
ब्लॉकेज नहीं हो, पॉल्यूशन, <laughs> घर में फ्रेश एयर आती है हमारे यहाँ,
ए क्यू आई, ए क्यू आई हमारा हमेशा हाई रहता है।
हाई रहता है।
तो इसलिए आज के टाइम में आपको ब्रीथिंग टेक्निक्स पे ध्यान देना ज़रूरी है। एक अर्जुन आपने बात बोली कि पार्टनर की, तो अभी हमने इसलिए दो स्पेशल प्रोग्राम डिज़ाइन करे हैं।
हम्म।
वन फॉर द किड्स कि छोटे बच्चों से yoga कराना is always a challenge, उनको बिठा के yoga कराना इज़ ऑलवेज अ चैलेंज।
बिल्कुल मैम। challenge.
तो उनके लिए हमने एक yoga स्टार्ट करा है, खेल खेल में yoga, जहाँ पे हम जाते हैं, जब अपने एन जी ओज़ में अपने बच्चों के पास जाती हूँ तो उनको हम गेम्स खिलाते हैं।
जी।
तो बेसिकली वो गेम्स नहीं है, इट्स ऑल yoga yoga.
बिल्कुल, गेम्स नहीं, yoga Yoga.
हम उनको चैलेंजेस देते हैं, हम उनको बोलते हैं कम ऑन लेट्स रैबिट बनना है, तो रैबिट में बेसिकली हिंदी में हम उसे बोलते हैं शशांक आसन, तो रैबिट बनना है, तो हम उनको ऐसे poses देते हैं, तो they enjoyed a lot.
बिल्कुल। बच्चों को ना, हाँ। शशांक, शशांक आसन। poses देते हैं।
And for the couples, जो आप जैसे यूथ होते हैं जिन्हें अकेले तो बिल्कुल ही पसंद नहीं है yoga करना, उनके लिए हमने कपल yoga स्टार्ट करा है, पार्टनर yoga, जिसमें आपके जितने भी स्टेप्स होंगे वो पार्टनर के साथ होंगे।
बिल्कुल। जी। हम्म।
अब अगर अर्जुन चाहता है कि उसका स्टेप परफेक्ट हो, तो अर्जुन चाहेगा कि साथ में जो पार्टनर है वो भी करे।
वो अच्छा करे तो मेरा अच्छा निकलेगा।
हाँ, तो आप जब दोनों एक साथ एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करोगे तो दोनों को आप सपोर्ट भी कर रहे हैं और आपके जो poses हैं वो परफेक्ट आएंगे।
बिल्कुल, मैं ज़रूर ज्वाइन करूँगा।
हाँ, <laughs> बिल्कुल।
बहुत अच्छी बात आपने बताई।
हम्म।
और बच्चों के लिए आपने बताया कि ये ये yoga करना है, yoga करना है, क्योंकि बच्चों को इंटरेस्ट आना बहुत ज़रूरी है, उनको मज़ा आना बहुत ज़रूरी है।
Exactly. हम्म।
क्योंकि प्ले स्कूल में भी क्या करते हैं कि बच्चों को ए बी सी डी ऐसे नॉर्मली नहीं पढ़ा देते, उनको इंजॉय कराते हैं, उनको खिलाते हैं, उनको मज़ा आता है, इंजॉय करता है, वो सीखते चले जाते हैं चीज़ें।
यस, बिल्कुल। जी।
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात आपने कही। और yoga भी आपने बताया कि मेरा फेवरेट तो शवासन है।
हाँ, उसने आराम से वो सो जाइए।
<laughs>
बट आपको पता है तो शव आसन का बेनिफिट भी तब है जब आपने एक्सरसाइज करी है।
अरे
एनर्जी को आप तभी तो आप रिलैक्स कब कर रहे हो, जब आपने पहले अपने मसल्स को कुछ काम कराया है।
मैं आपको सच बताऊं ना, मैं रात को कम से कम दस बारह घंटे में शवासन करता हूँ अच्छे से। <laughs> मेरा डेली का रूटीन है, मैं yoga बहुत अच्छे से करता हूँ।
हाँ, ये हम्म।
बिल्कुल। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं।
जी।
सूर्य नमस्कार के बीच में बात हुई थी, सूर्य नमस्कार के बारे में आप बता सकते हैं लोगों को।
या
और देखिए ये बात भी होती है कि लोग अब नए नए हैं, फ्रेशर्स हैं, बिगनर्स हैं, अब वो चाह रहे हैं yoga करना, उनको डेडिकेशन आई है बहुत अच्छे से, अब हमको करना है, अपनी लाइफ सुधारनी है, हेल्थ की तरफ फोकस करना है।
हम्म, बिल्कुल। यस। हम्म। जी। हम्म।
तो वो समझ नहीं पाते कि कहाँ से शुरुआत करें, कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए, और कंफ्यूज हो जाते हैं। दुनिया भर के ऐप्स हैं yoga के, आ, वो नेट पे देख लेते हैं, गूगल पे देख लेते हैं।
जी। हम्म।
अब गूगल पे इतने हार्ड हार्ड yoga आ जाते हैं ना, इतने हार्ड पोज आ जाते हैं।
Yes, yes. हम्म।
मैंने करा एक, एक और था कि मतलब टांग उठा के सर पर रखनी है, मैंने बहुत ट्राई करा, मुझसे नहीं हुआ।
Yes, yes. हम्म।
तो ऐसे लोगों के लिए आप बता सकते हैं कि अगर वो बिगनर है तो कहाँ से शुरुआत करें और सूर्य नमस्कार का भी उनके लाइफ में क्या रोल रहना चाहिए, कैसे स्टार्ट करना चाहिए, वो आप बताएं प्लीज।
ओके, अगर आप बिगनर्स हैं तो आपके लिए सबसे अच्छा होता है अगर आप गूगल पे भी सर्च करते हैं, आप सर्च करिएगा योगिक जॉगिंग, योगिक जॉगिंग में आपको, आप घर बैठे बैठे ना इमेजिन करिए, आप पूरे पार्क में जॉगिंग्स कर रहे हो, उसके कुछ बेसिक स्टेप्स होते हैं, आप करते हैं योगिक जॉगिंग। उसके बाद अगर हम बात करें सूर्य नमस्कार, सूर्य नमस्कार को हमारे, अ, जितने भी वेदास हैं उसमें एक कंप्लीट पैकेज बोला गया है। सूर्य नमस्कार में 12 पूरे कंप्लीट साइकिल होती है 12 स्टेप्स की, हम्म। जिसमें जो 7 स्टेप्स हैं वो यूनिक हैं, रिमेनिंग 5 स्टेप्स को हम रिपीट करते हैं। तो सूर्य नमस्कार में आपकी स्ट्रेचिंग भी हो रही है, आपकी फॉरवर्ड बेंडिंग, आपकी बैकवर्ड बेंडिंग, सब कुछ हो रही है। तो आप initially start with the 1 Surya Namaskar, then after 5 days it becomes 2 and then 3 and then you can start, you can go up to 10, 15 as per your choice.
हम्म।
तो अगर आप सिर्फ सूर्य नमस्कार भी कर रहे हैं तो आपको और कोई yoga नहीं भी करेंगे तो भी आप फिट रहेंगे, बट ये डिपेंड करता है आपने वो yoga किस एज में स्टार्ट करा है।
ओके, एज भी मैटर करती है।
अगर मैंने पहले ही, यस एग्जैक्टली, अगर मैं बोलूँ आज मुझे ऑलरेडी बहुत सारी बीमारी है और मैं सोचूं सिर्फ सूर्य नमस्कार से वो ठीक हो जाएगी, तो नहीं, क्योंकि yoga जो है वो बीमारी स्पेसिफिक, आजकल आपने देखा होगा शुगर की problem, this is very much common, हर किसी को है, बच्चों में होने लग गई है।
hmm, वेरी मच कॉमन। मुझे लगता है कि सारे जितने इंडियन फादर्स हैं, मुझे लगता है सबने डायबिटीज की बीमारी ले रखी है।
एग्जैक्टली। तो, अ, आपको बस एक, जिनको भी शुगर है मैं उनको बोलती हूँ आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, हमारा जो नेवल होता है इसके दोनों साइड में अगर आप देखेंगे बेसिकली हमारा पेनक्रियाज है जो इंसुलिन बनाता है।
बिल्कुल। हम्म, राइट। हम्म,
तो आपको सिंपल सा याद रखना है, आप कोई भी yoga कर रहे हैं, हम्म। कोई भी ऐसी एक्सरसाइज कर रहे हैं जिसपे यहाँ पे आपको नेवल के पास में प्रेशर पड़ रहा है, वो आप ज़रूर करिए।
हम्म, ओके।
तो जब वो प्रेशर पड़ता है आपका पेनक्रियाज एक्टिवेट हो जाता है और वो इंसुलिन बनाने लग जाता है। तो वो आपकी जो भी, अ, डायबिटीज़ है, शुगर की प्रॉब्लम है, यू कैन ट्रस्ट, आप 1 मंथ भी अगर करेंगे and you will see the results.
Ji ma'am, बहुत अच्छी बात बताई, आई विल ट्राई श्योरली।
यस, यस <laughs>
तो अब लास्ट में मैं और भी काफ़ी बातें करेंगे वैसे तो अभी तो, लेकिन नॉट द लास्ट।
हाँ बिल्कुल। हम्म,
तो अब, अ, बीच में भी चक्र की बात हुई थी, चक्र हमारे होते हैं सात चक्र, मैंने सुना है सात चक्र होते हैं, तो उनके बारे में आप कुछ एक्सप्लेन करना चाहें और उनका रोल क्या होता है और उनको कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं हम yoga के जरिए।
हम्म, या, हम्म। ओके, अगर हम बात करें चक्रास, चक्रास का जो सिंपल रोल होता है वो होता है एनर्जी को फ्लो करना। हमारी बॉडी में 7 चक्र होते हैं, it starts from a crown area और हमारे नीचे रूट एरिया तक होता है, जिसे हम बोलते हैं मूलाधार चक्र। अगर आपका कोई भी चक्र ब्लॉक हो गया है, इट मीन्स वहाँ पे एनर्जी फ्लो नहीं हो रही है। तो अगर जो भी आपका चक्र ब्लॉक हो जाएगा तो आपको या तो कोई मेंटल इश्यूज होने लग जाएँगे। समटाइम आई फील यार मैं कुछ भी कर रही हूँ, I am not feeling happy, मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, मैंने सब कुछ कर लिया, गर्ल्स हैं, मैंने शॉपिंग भी कर ली, घूम भी ली, मुझे वो हैप्पीनेस फील नहीं हो रही है। क्यों?
बिल्कुल।
क्योंकि मेरा जो हृदय का चक्र है वो ब्लॉक हो गया है, मैं वो कनेक्ट नहीं बना पा रही हूँ। तो हमें चक्रास के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, द बेस्ट वन हमने स्टार्ट करा था ब्रीथिंग टेक्निक। आप ब्रीथिंग टेक्निक से स्टार्ट करिए, आप एक्सरसाइज करिए, जिससे हमारे जो एनर्जी ब्लॉकेज है वो दूर हो जाए। एंड मैं हमेशा, चाहे वो बच्चे हों या बड़े हों, मैं एक ही एडवाइस देती हूँ, प्लीज़ फेसबुक और इंस्टाग्राम पे थाउजेंड फ्रेंड्स होंगे, शायद अर्जुन की लिस्ट में भी होंगे, हैं, बट अभी शायद अर्जुन सोचे कि मुझे किसी के साथ जाना है तो वो एक सिंगल फ्रेंड भी नहीं मिलेगा।
बिल्कुल मैम। हाँ। बिल्कुल।
तो आप जितना लोगों के साथ कनेक्ट रहेंगे, सोशली आप कनेक्ट रहेंगे, वो बहुत ज़रूरी है।
तो अब लोकेशन चेंज करते हुए सवाल भी चेंज कर लेते हैं यहाँ पर। आ, तो ये मैम अब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये वाला जो आज का Yoga Day है इस साल वाला 2024 वाला ये किस थीम पे है और आ, क्या रोल है इसका?
हम्म।
आप मेरे को बता सकते हैं लिसनर्स को बता सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। इस बार 2024 की जो हमारी yoga की थीम है वो है yoga for self and yoga for society. It means पहले तो हमें खुद फिट रहना है, खुद yoga करना है, देन हमें हमारे आसपास, हमारे घर में, हमारे नेबर्स, हमारे फ्रेंड्स जितने भी हैं, हमें सोसाइटी को भी हेल्दी करना है। तो इस बार की इसलिए हमारी थीम है yoga for self and yoga for society. तो सबको मिलकर योग करना है, अकेले नहीं करना है।
yoga फॉर सोसाइटी। बिल्कुल सही बात कही मैम आपने क्योंकि ये भी मानते हैं कि अगर हमारा देश एजुकेटेड रहेगा और हेल्थी हेल्थ में फिट रहेगा तो ही हमारा देश आगे बढ़ पाता है।
हम्म। जी। हम्म।
बिल्कुल और इसी के बीच अब मैं लास्ट में आपसे एक मैसेज लेना चाहूँगा हमारे लिसनर्स के लिए हमारे श्रोताओं के लिए कि आप उनको कुछ मैसेज दें Yoga Day पर कि कैसे yoga करें और कैसे अपना योगदान दें इस इसमें भाग लें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ पे ध्यान दें और अपने हेल्थ को एकदम फिट बना लें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि सिर्फ चंद मिनट yoga बड़ा फ़ायदा होगा, तो कोई बात नहीं, एक घंटे से स्टार्ट मत करिए, आप सिर्फ पाँच मिनट से स्टार्ट करिए एंड आप अपने अंदर वो चेंजेस देखेंगे। और दूसरा मैं आपको बताना चाहूँगी, हम में से बहुत लोग हैं जो बहुत रिलीजियस हैं, अगर आप गीता भी पढ़ते हैं तो गीता में अध्याय दो और श्लोक नंबर पचास में कृष्ण जी ने अर्जुन से जब संवाद करा था तो उन्होंने एक लाइन बोली थी, yoga कर्म कौशलम। इट मीन्स अगर आप कोई भी चीज़, कोई भी कार्य कुशलतापूर्वक कर रहे हो, the way you are doing the work, तो आप जो भी काम करें अच्छे से करें, वॉक करें, रनिंग करें, जॉगिंग करें, एक्सरसाइज करें, yoga करें, जो भी करें अच्छे से करें, बट प्लीज़ एक बार आप पाँच मिनट से शुरू करें। और जैसा कि मैंने पहले भी बोला था, आप प्लीज़ इस yoga को, इन एक्सरसाइज को ग्रुप में करें। सोशल नेटवर्क पे कनेक्ट नहीं होना है हमें, हमें अपने पर्सनल नेटवर्क्स बनाने हैं। तो हमारी जो भी ये स्ट्रेस की प्रॉब्लम है, एंजाइटी की प्रॉब्लम है, वो सारी की सारी अपने आप ही दूर हो जाएगी।
बिल्कुल मैम, बहुत अच्छे से आपने बातें बताई आज सारी चीज़ें और लोगों को काफ़ी समझ भी आया होगा और वो सच में अवेयर भी होंगे इसके प्रति कि हमको yoga डेली करना चाहिए और क्यों करना चाहिए, क्योंकि हमने थीम भी तो रखा था इसका कि yoga सही होगा अगर आप कुछ करना चाहते हैं अपने जीवन में, वो हेल्थ की बात हो या हमारी मेंटल मेंटल हेल्थ की बात हो या हमारे स्किन की बात हो, yoga सही होगा जी।
बिल्कुल। यस, बिल्कुल बिल्कुल। जी। हम्म।
आपको yoga करना पड़ेगा।
हम्म। बिल्कुल।
आपको मैम को देखो कितनी फिट है, ग्लो देखो फेस पे।
<laughs> बिल्कुल। और लास्ट में मैं यही आपसे पूछना चाहूँगा कि कोई yoga बताओ ना, मैं बैठे बैठे कर लूँ <laughs> अभी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ऑफिस में भी क्या होता है, आपने देखा होगा जनरली आजकल हमारा जो वर्क है वो पीसीज और लैपटॉप पे है, तो हमारे बैक एक होने लग जाते हैं, तो आप बैठे बैठे भी yoga कर सकते हैं।
ओके। हाँ जी। ओके।
आप स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, खासकर सर्वाइकल की जो प्रॉब्लम है वो बहुत कॉमन है, तो आप बैठे बैठे भी थोड़ा सा आप स्ट्रेट बैठ जाइए और आप अपनी नेक जो है, नेक से आप मूवमेंट कर सकते हैं।
हम्म।
स्टार्टिंग में आप इसको धीरे धीरे आपको अपनी चिन को नेक पे टच करना है, दैट इज़ अ वन। उसके बाद आपको धीरे धीरे इसको बैक करना है इस तरीके से। देन आप अपने साइड्स में कर सकते हैं, धीरे धीरे आपको पहले right, then straight and then आपको लेफ्ट एंड देन स्ट्रेट। तो ऐसे बहुत सारी एक्सरसाइज है, अगर आपको हैंड्स के लिए करनी है आप ऐसे बैठिए, नी पे हाथ रखिए और आप अपने शोल्डर्स को रोटेट करिए इस तरीके से। आपको अलग अलग टेन टेन स्टेप्स कर सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी एक्सरसाइज हैं जो हम बैठे बैठे भी कर सकते हैं, और अगर आप एक्सरसाइज नहीं भी कर सकते तो मैं लास्ट में बताना चाहूँगी, हम सबने सुना है पंच तत्व के बारे में, फाइव एलिमेंट्स, तो एक्चुअली वो हमारे हैंड्स में ही है।
हम्म। फाइव एलिमेंट्स।
तो ये जो हमारी सबसे छोटी वाली उंगली है इसे हम बोलते हैं जल तत्व, जो हमारी बॉडी में वाटर को बैलेंस करती है।
जल तत्व।
इसके साथ में जो हमारी उंगली होती है पृथ्वी तत्व, अर्थ। अगर आपने देखा होगा पृथ्वी क्या है, बहुत स्ट्रांग है, सबसे बड़ी, बहुत इजी तरीका है, सबसे ऊंचा क्या है, आकाश।
राइट। आकाश।
तो ये है हमारे आकाश को रिप्रेजेंट करती है। ये वाली जो हमारी फिंगर है हमारी वायु को रिप्रेजेंट करती है, तो जिन्हें भी एसिडिटी एंड रहती है उनके लिए। और ये जो हमारी सबसे लास्ट वाली उंगली है ये इसको अग्नि को रिप्रेजेंट करती है। तो हम जब भी बैठे हैं आप हमें क्या करना है, हमें मुद्रास का ध्यान रखना है।
ओके।
जिनको अगर आपको बच्चे हैं उनका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, आप सिंपल इस तरीके से बैठ जाइए बस। और जिनको एसिडिटी रहती है, डाइजेशन में प्रॉब्लम है, आप अपनी इस वाली उंगली को थोड़ा सा बैंड करिए और इसको इस तरीके से करिए।
जी। ओके।
तो ये जो है हमारी हैंड मुद्राज हैं, गेस्चर्स जो होते हैं, अगर आप इनको भी प्रैक्टिस करेंगे तो भी हम एक बहुत हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। तो बस यही है कि हमें स्टार्ट कैसे करना है, तो बस एक इनिशिएटिव लीजिए, then yoga is become your addiction.
Addiction.
Yes.
बिल्कुल मैम, और बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे आज बात करके, और थैंक यू आप आए, अपना टाइम दिया।
हम्म।
बिल्कुल, और लास्ट में आप लिसनर्स से भी मैं कहना चाहूँगा कि एक बार टाइम देकर तो देखिए, आ, जैसे मैम ने बताया पाँच पाँच मिनट करके ट्राई दीजिए और उसको एक बार ट्राई कीजिए, धीरे धीरे आपका एडिक्शन बन जाएगा और आपको इसमें मज़ा आने लगेगा, आपको, आप इसको एंजॉय करेंगे।
बिल्कुल।
तो मैं भी एक आसन एंजॉय करता हूँ, मेरा उसका मन कर रहा है करने का, <laughs> शवासन करने का मेरा बहुत ज़ोर से मन कर रहा है, मैं जाऊँगा। <laughs> बिल्कुल। तो एट दी एंड मैं आपसे यही कहूँगा कि, अ, एक्सरसाइज करते रहिए, फिट रहिए और फाइन रहिए। चलिए बाय बाय और thank you ma'am.
एंड आप, आप सभी को happy international yoga day.
Okay, बिल्कुल, बाय बाय।
Bye bye.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।